नमस्कार और सुबागते आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल में दोस्तो सुसान सिंग राशपुत की बहन ने सुसान सिंग राशपुत केस में खोल दिये कई बड़े राज बताया सुसान सिंग राशपुत को कैसे रिया चकावर्ती ने ही खतम किया जी हाँ आपको बता दे सुसान सिंग राजपुत की बहने अक्सर सुसान सिंग राजपुत केस में कोई ना कोई बड़ा बयाम देती रहती ही है और इसी बीच एक बार फिर से सुसान सिंग राजपुत की बहन ने रिया चकवर्थी को लेकर एक बड़ा बयान दिया है जिसके बाद निश्ची तोर पर रिया चकवर्थी की परिस्तानी बढ़ेगी और रिया चकवर्थी को एक बार फिर से जेल की हवा खानी पड़ सकती है तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि रिया चकवर्थी को लेकर सुसांथ की बेहन ने क्या का है सुसांथ की बेहन ने विहाली में सल्साल मेडिया पर एक पोस्ट किया जिसमें उन्होंने दावा किया कि सुसान सिंग राजपूत के साथ एक बहुत बड़ा धोखा हुआ और सुसान सिंग राजपूत को बहुत बड़े धोखे बहुत बड़े सड़ेंतर के तहत खतम किया गया है इतना ही नहीं सुसान सिंग राजपुत की बेहन ने ये भी दावा किया कि जो लोग सुसान के करीब रहा करते थे उन्हीं लोगों ने सुसान सिंग राजपुत के साथ ये सडेंत रचा था इसी वज़े से आज सुसान सिंग राजपुत हमारे बीच नहीं है अब जिस तरह से सुसान सिंग राशपूत की बेहनों ने सामने आतर के बयान दिया है इससे तो एक बात पूरी तरह से clean नजर आ रही है कि सुसान सिंग राशपूत की बेहन को रिया चकवर्ती पर ही सक है किसी और पर नहीं अब इसके बाद बड़ा सवाल ये है कि क्या CBI और NCB की टीम रिया चकवर्ती को बुलाएगी और रिया चकवर्ती की क्या गिरततारी होगी क्योंकि जिस तरह से सुसान सिंग राशपूत की बेहने लगतार रिया चकवर्ती को लेकर बयान देती है उससे कहीं न कहीं ये जाहिर होता है कि रिया चकवर्ती ही सुसान सिंग राशपूत केस में मुख्य आरोपी हो सकती है बस इस केस की अच्छे से चानवीन करने की जरूरत है तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे और लोगों के सास्यर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना धन्यवाद